नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Bharatiya Sakshya Adhiniyam में section - 33। जो ये section - 33 है, यहाँ पर ये एविडेंस की बात कर रहा है। अब यहाँ पर कौन से एविडेंस की यहाँ पर बात की जा रही है? अगर कहीं पर भी लॉन्गेस्ट statement दी गई है, कहां पर दी गई है वो लॉन्गेस्ट statement? किसी conversation में, document में, electronic record, बुक्स या फिर letters या फिर किसी पेपर में, इन सभी जगह पर कोई यहाँ पर statement दी गई थी तो कोर्ट वहां पर रेलिवेंट मानेगी उसको, जो भी वहां पर लॉन्गेस्ट statement दी गई है और उस लॉन्गेस्ट statement में कोई पार्ट है, वहां पर, यहां पर पार्ट की बात की गई है तो उस पार्ट को यहां पर रेलिवेंट मान लिया जाएगा। तो चलिए इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज को जानते हैं। इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज यहां पर क्या बता रही है। When any statement of which evidence is given forms part of a longer statement. कोई longer statement दी गई थी, जो भी पार्ट वहां पर रेलिवेंट होएगा उस पार्ट को वहां पर से वहां पर निकाल लिया जाएगा, उसको रेलिवेंट मान लेगी कोर्ट। इसके कहने का मतलब यहां पर यह है। और ऑफ ए conversation और part of an isolated document, कोई conversation या फिर आइसोलेटेड document, इनको यहां पर रेलिवेंट मान लिया जाएगा अगर, अगर यहां पर कोई statement दी गई थी। और is contained in a document which forms part of a book, कोई statement दी गई थी जो कि किसी book में कंटेन है एक document के तौर पर, तो वहां पर भी उसको रेलिवेंट मान लिया जाएगा। और is contained in part of electronic record, या फिर कंटेन है किसी electronic record में, और of a connected series of letters और papers, या फिर लेटर की किसी series में या फिर papers में, जो series है वहां पर उनमें कोई statement दी गई थी जो कि उस statement का उसमें पार्ट है, किसी statement का जो रेलिवेंट है। Evidence shall be given of so much and no more of the statement, conversation, document, electronic record, book और series of letters और papers as the court considers necessary. तो यहां पर उसी को ही जरूरी समझेगी जो भी वहां पर statement रेलिवेंट है इन दैट पर्टिकुलर केस, जो भी पर्टिकुलर केस है उससे रिलेटेड है, to the full understanding of the nature, जो कि वहां पर अंडरस्टैंड हो रहा है वो नेचर, मतलब कि जो केस का नेचर है उससे रिलेटेड वहां पर जो लॉन्गेस्ट वहां पर statement दी गई है, जो longer statement है उसमें से वो पार्ट निकालकर उसको मान लिया जाएगा कि हाँ ये एक रेलिवेंट यहाँ पर एक statement है जो कि उसके वहां पर नेचर को बता रहा है। And affected of the statement, जो वहां पर इफेक्ट डाल रहा है वो जो statement उसमें बताया गया है, जो पार्ट है वहां पर statement का। And of the circumstances under which it was made, या फिर कोई circumstances वहां पर बताए गए हैं, मतलब कि जो वो statement है उसमें longer statement है उसमें से उस पार्ट को निकाल लिया जाएगा जो वहां पर केस के circumstances बता रहे हैं, जो वहां पर बन रहे हैं वो circumstances. देखिए जो बेरेक्ट लैंग्वेज जो मैंने अभी आपको पूरी पढ़ाई है ना, ये इसमें सिर्फ सिंपली यही कहा गया है जो भी conversation, जो भी statement या फिर कोई भी electronic record, कोई book, कोई लेटर, कोई पेपर, मतलब कि वहां पर वो longer statement दी गई थी उसमें, तो वहां पर जो वो longer statement थी ना, जो केस से रिलेटेड है, जो केस का नेचर बता रहा है वहां पर, circumstances बता रहा है वहां पर केस के, तो वहां पर वो पार्ट निकाल लिया जाएगा उस statement से, जो भी conversation में, electronic record में, या फिर book में थी, या फिर किसी लेटर में, पेपर में थी, तो वो पार्ट उसमें से निकाल लिया जाएगा जो जरूरी हो, जो नेचर बताए केस का। ये सेक्शन यहां पर 33 यही बताने की कोशिश कर रहा है। अब आपने कोर्ट में देखा भी होगा, जब वकील साहब अपना केस प्रेजेंट करते हैं और वहां पर अगर वो पूरी मतलब कि डिटेल में बताता है केस को, लेकिन जज साहब वहां पर वकील साहब को टोक देते कि आप वही रेलिवेंट फैक्ट बताइए जो नेचर बताता हो केस के, या फिर जो circumstances है केस के, उन्हीं से रिलेटेड वहां पर वो statement बताए। ये नहीं कि वहां पर इतनी बड़ी statement है और उतनी इतनी बड़ी statement से इतना सा ही उसमें statement रेलिवेंट है, तो वहां पर वही statement बोलने के लिए बोलते हैं जज साहब भी, वकील साहब को बोलते हैं ना कि आप वही अपने फैक्ट पर आइए, जो मुद्दा है केस का उस मुद्दे पर आइए, इधर उधर की बातें मत कीजिए। तो यहां पर ये section 33 भी यही बताने की कोशिश कर रहा है। यहां पर जो भी लॉन्गर statement होएगी उसमें से रेलिवेंट फैक्ट को निकाल लिया जाएगा, जो भी रेलिवेंट वहां पर statement है, जो नेचर बताए केस का, जो केस के circumstances बताए वहां पर, तो उन सभी को वहां पर रेलिवेंट मान लिया जाएगा जो पार्ट फॉर्म कर रहा है उस लॉन्गर statement में। तो अब आपको क्लियर हो जाना चाहिए जो section 33 यहां पर क्या बताने की कोशिश कर रहा है। एक बार आप बेरैक लैंग्वेज जरूर पढ़ लेना, जिससे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो मिलेंगे अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम जानेंगे section 34 को। Okay bye.